Friends, welcome back to my channel Ask English. I am Saroj Kumar Singh, your English trainer, जहां आप सीखते हो इंग्लिश थ्रू hindi. तो आज हम शुरुआत करते हैं ऐसे टॉपिक के साथ जो दिखने में तो आसान सा लगता है, बट अक्सर एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन इस टॉपिक से आते हैं जिसे आप सॉल्व करने में फंस जाते हो। तो आज हम डे सिक्स में Parts of speech के सीरीज में Adjective को फिनिश करेंगे। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हो तो हमारे डे वन से डे फाइव तक के वीडियो को जरूर देखना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। इंग्लिश की उत्पत्ति से लेकर Parts of speech के आठों पार्ट्स को एक एक करके क्लियर कर रहा हूं मैं। आ जाओ आज हम देखते हैं Parts of speech के एक और पार्ट्स को, Adjective को, जिसको हम hindi में विशेषण कहते हैं। सबसे पहले एक नज़र इस पूरे वीडियो में हम क्या-क्या सीखेंगे उस पर डालते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे Definition, फिर use of Adjective. First one is attributive use of Adjective and second one is predictive use of Adjective. ये टॉपिक एग्जाम के पर्पज से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अक्सर ssc, cgl, bank PO या फिर यूपीएससी के एग्जाम में इनसे क्वेश्चन होते ही हैं। इसे मैंने वीडियो में बहुत अच्छे तरह से क्लियर किया हूँ। फिर, फिर उसके बाद हम सीखेंगे Types of Adjective, जिसमें हमने एक एक करके आठ टाइप्स के बारे में सिखाया है। First adjective of quality, second adjective of quantity, third adjective of numbers, fourth demonstrative adjective, fifth interrogative adjective, sixth distributive adjective, seventh possessive adjective, eight proper adjective. Types of Adjective के साथ-साथ हम यह भी सीखेंगे कि कुछ Adjective को कैसे आइडेंटिफाई करें कि वह Adjective है या फिर Pronoun. आओ सबसे पहले हम देखते हैं Adjective होता क्या है, जिसे hindi में हम विशेषण कहते हैं। According to the Cambridge Dictionary, an adjective is defined as a word that describes a noun or pronoun. जैसा कि Definition से ही क्लियर है, Adjective किसी noun या Pronoun की विशेषता बताता है। अब पहला क्वेश्चन ये उठता है कि noun और Pronoun होता क्या है, noun और Pronoun होता क्या है। Already I explain you what is noun and pronoun. अगर आपने मेरे noun और Pronoun का वीडियो नहीं देखा है तो इसे एक बार देख लेना, जिसे मैंने बहुत अच्छी तरह से आपके सारे डाउटों को क्लियर किया है, जो एग्जाम के पर्पज से भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। डिस्क्रिप्शन लिंक में दिया हुआ है।
Noun होता क्या है? Noun हमारा बॉय हो गया, पेन हो गया, कार हो गया, ये सब हमारे Noun हो गए। और Adjective के Definition क्या था? वो Adjective का हमारा Definition क्या था? Adjective किसी Noun और Pronoun की विशेषता बताता है। ये जो Noun है, बॉय, पेन, कार, इन्हीं की जो विशेषता बताएगा वही Adjective होगा। गुड बॉय, यहाँ बॉय की विशेषता गुड है, अच्छा है, सो गुड हमारा Adjective है। Chandan is a good boy. Expensive pen, यहाँ पेन हमारा Noun है और पेन की विशेषता है कि वह एक्सपेंसिव है, सो एक्सपेंसिव हमारा Adjective है। You buy expensive pen. Black car, car हमारा Noun है, कार की विशेषता है कि वह काला है, ब्लैक है, सो ब्लैक हमारा Adjective है। There is a black car. ये जो वर्ड है गुड, एक्सपेंसिव, ब्लैक, ये Noun की विशेषता बता रहे हैं। एक छोटा सा ट्रिक बताता हूँ जिससे कि आप इजीली पहचान सकोगे कि ये Adjective है या नहीं। याद रखना, जब भी कैसा या कैसी से जो आंसर आता है वही हमारा Adjective होता है। इन एग्जाम्पल को देखो, कैसा लड़का तो अच्छा लड़का, गुड बॉय। यहाँ जब हमने बॉय के बारे में पूछा कैसा, तो क्या आंसर निकला? गुड, अच्छा। इसी तरह कैसा पेन, एक्सपेंसिव पेन। कैसी कार, तो black car. Expensive and black हमारा Adjective है। बस आप ये ट्रिक याद रखना। ये तो था हमारा Definition. अब आ जाओ Adjective के पोजीशन के बारे में जानते हैं। मतलब Adjective का पोजीशन जो होता है वो Noun और Pronoun के पहले होगा या बाद में होगा। तो मैं आपको बता दूं, Adjective का पोजीशन Noun और Pronoun के पहले भी हो सकता है और बाद में भी हो सकता है। अक्सर एग्जाम में, चाहे वह competitive exams हो या फिर स्कूल, स्कूल के एग्जाम, अक्सर ट्रिकी क्वेश्चन यहीं से पूछे जाते हैं, तो थोड़ा ध्यान से समझना और साथ के साथ नोट्स भी अपने बनाते रहना। आओ इसे एग्जाम्पल से समझते हैं। द गर्ल इज ब्यूटीफुल और शी इज ब्यूटीफुल गर्ल। यहाँ पर गर्ल हमारा Noun है और ब्यूटीफुल Adjective है, और दूसरे सेंटेंस में भी गर्ल हमारा Noun है और ब्यूटीफुल हमारा Adjective है। बट दोनों सेंटेंस में डिफरेंस क्या है? हमारे पहले सेंटेंस में Noun के बाद Adjective आ रहा है और दूसरे सेंटेंस में Noun से पहले Adjective आ रहा है। अगर, अगर Noun से पहले Adjective आ रहा है तो वह हमारा attributive use of Adjective, Adjective होता है। बट जब Noun के बाद Adjective होता है तो वह हमारा प्रिडिक्टिव यूज ऑफ Adjective होता है। आओ इन दोनों के डिफरेंस भी देख लेते हैं। Attributive, when an adjective is used before a noun or pronoun in a sentence is called attributive adjective. Ramesh is an honest boy. यहाँ पर बॉय हमारा Noun है और Noun से पहले ऑनेस्ट Adjective का यूज किया गया है, तो ऑनेस्ट हमारा एट्रीब्यूटिव Adjective है।
You have red car, यहाँ कार हमारा Noun है और रेड हमारा एट्रीब्यूटिव Adjective है। The black door open slowly, यहाँ पर डोर हमारा Noun है एंड Noun से पहले Adjective ब्लैक आया है, सो ब्लैक हमारा एट्रीब्यूटिव Adjective है। इनसे competitive exams में बहुत बार क्वेश्चन आए हैं। Next, predictive. When an adjective is used after the pronoun और noun in a sentence is called predictive adjective. He is afraid, यहाँ पर ही हमारा Pronoun है और इसके बाद अफ्रेड आया है, इसलिए प्रिडिक्टिव Adjective है। रेशमा इज इंटेलिजेंट, यहाँ पर रेशमा Noun है और इसके बाद Adjective इंटेलिजेंट आया है, इसलिए ये हमारा प्रिडिक्टिव Adjective होगा। देखो, हमारा मैक्सिमम Adjective दोनों नेचर के होते हैं, मतलब एट्रीब्यूटिव और प्रिडिक्टिव दोनों नेचर के होते हैं। बट कुछ Adjective ऐसे होते हैं जो केवल प्रिडिक्टिव नेचर के होते हैं और एग्जाम में क्वेश्चन भी यहीं से बनते हैं। तो आओ हम देखते हैं ऐसे कौन से Adjective है जिनका यूज केवल प्रिडिक्टिव के तरह ही किया जाता है, एट्रीब्यूटिव यूज नहीं कर सकते हैं। ये जो Adjective आप देख रहे हो इनका यूज केवल प्रिडिक्टिव के रूप में ही यूज कर सकते हैं, मतलब Noun या Pronoun के बाद ही आएगा। इन Adjective को आप रट लो, afraid, alive, alone, afloat, asleep, alert, awake, aware, alike, ashamed, sore, fond, eager, इन सबको आप रट लो। आओ देखते हैं एग्जाम में कैसे क्वेश्चन आते हैं। Example, I saw three alive man, I saw three man alive. देखो यहाँ पर मैन हमारा Noun है और अलाइव हमारा Adjective है। अलाइव मीन्स जिंदा या जीवित होता है। अब आप कहोगे सर मैन हमारा Noun है और Noun की विशेषता बताने वाले को Adjective कहते हैं और दोनों सेंटेंस में यही है, सो मेरे ख्याल से दोनों सही है। तो मैं आपको बता दूं जो आप सोच रहे हो वो गलत सोच रहे हो। फर्स्ट सेंटेंस में अलाइव का यूज एट्रीब्यूटिव Adjective के रूप में हुआ है, बट अलाइव हमारा ऐसा Adjective है जिसका यूज केवल प्रिडिक्टिव के रूप में ही कर सकते हैं, मतलब Noun के बाद ही यूज कर सकते हैं। सो हमारा सेकेंड वाला सेंटेंस सही है एंड फर्स्ट वाला गलत है। ही इज अफ्रेड और he is an afraid man, इस सेंटेंस में अफ्रेड हमारा Adjective है जो कि एक प्रिडिक्टिव Adjective है। सो फर्स्ट सेंटेंस हमारा सही है बट सेकेंड सेंटेंस गलत है क्योंकि मैन हमारा Noun है और Noun से पहले अफ्रेड का यूज किया है, मतलब एट्रीब्यूटिव यूज हुआ है जो कि गलत है। सो फर्स्ट सेंटेंस हमारा करेक्ट है।
अब, अब मुझे नहीं लगता है कि यूज ऑफ Adjective के इस टॉपिक में आपको कोई डाउट होगा, क्योंकि मुझे यकीन है कि जिस तरीके से मैं आपको पढ़ा रहा हूँ शायद ही किसी ने इतना ईजी वे में आपको बताया होगा। सो दोस्तों प्लीज़ एक लाइक तो ज़रूर कर देना, जिससे हमारा मोटिवेशन बना रहे। आओ अब हम सीखते हैं types of Adjective. Adjective of quality, adjective of quantity, adjective of numbers, demonstrative adjective, interrogative adjective, distributive adjective, possessive adjective, proper adjective. ये तो हैं हमारे Types of Adjective, जिन्हें हम डिटेल में एक-एक करके सीखेंगे। First one is adjective of quality. What kind of, किस तरह का। The words that describe the quality of noun और Pronoun. अगर इसे आसान शब्दों में समझा जाए तो जो किसी Noun या Pronoun की विशेषता बतलाता है, मतलब क्वालिटी बताता है, उसे Adjective of quality कहते हैं। जैसे गुड, ब्लू, हॉनेस्ट, बैड, ये सारे जो वर्ड हैं क्वालिटी को बता रहे हैं। मनीष कैसा लड़का है, Manish is a good boy. यहाँ पर गुड क्वालिटी बता रहा है मनीष की। He is an honest employee, यहाँ पर एम्प्लॉय की क्वालिटी क्या है, ऑनेस्ट। सो ऑनेस्ट हमारा Adjective ऑफ क्वालिटी है। इसी तरह और भी एग्जाम्पल देखो, I saw a blue car, यहाँ पर ब्लू हमारा Adjective ऑफ क्वालिटी है, मतलब सिंपल है, जब भी, जब भी क्वालिटी की बात हो तो वो हमारा Adjective ऑफ क्वालिटी है। Next one is adjective of quantity, how much. The words that describe quantity of noun और pronoun. For example all, whole, little, some, few, half, any, etcetera. यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि यह क्वांटिटी को बताता है, मतलब मात्रा। यहाँ पर एग्जैक्ट क्वांटिटी की बात नहीं हो रही है, यह हमारा अनकाउंटेबल Noun होता है। आओ इसे एग्जाम्पल से समझते हैं। Shyam has taken half glass of milk. यहाँ पर हमारा हाफ Adjective ऑफ क्वांटिटी है। हाफ हमें बता रहा है कि कितनी क्वांटिटी में, कितनी मात्रा में। ही हैज एनफ मनी, यहाँ पर एनफ हमारा Adjective है, कितना money, enough money. He has some money, he has little money, यहाँ पर क्वांटिटी की बात हो रही है। सो ये सब भी हमारे Adjective ऑफ क्वांटिटी है। Next one is adjective of numbers, मतलब how many. The words that describe exact number of noun और Pronoun. ऐसा Adjective जो संख्या के बारे में, नंबर के बारे में बात करे, और ये हमेशा काउंटेबल Noun होते हैं। Example 1, 2, 3, 4, first, second, third, fourth, etcetera.
आओ इसे Examples से समझते हैं। They are eight person in a WhatsApp group. यहाँ पर एट हमारा Adjective ऑफ नंबर्स है। यहाँ पर हम एग्जैक्ट नंबर की बात कर रहे हैं, eight. Next example, a week has seven days. यहाँ पर सेवन हमारा Adjective ऑफ नंबर्स है। I have read the first chapter of this book. यहाँ पर फर्स्ट हमारा Adjective ऑफ नंबर होगा। Next one is demonstrative adjective. Which मतलब कौन सा। Words that are used to point out a specific person और things are called demonstrative adjective. जो Adjective किसी खास व्यक्ति या चीज की तरफ इशारा करे। Example, this, that, these, those etcetera. अब आपके दिमाग में एक बात आ रहा होगा कि सर आपने तो दिस, दैट, दीज, दोज इन सबको तो डेमोन्स्ट्रेटिव Pronoun बताया था और अब डेमोन्स्ट्रेटिव Adjective बता रहे हो, तो इसे हम पहचानेंगे कैसे कि ये Adjective है या फिर Pronoun? यस, आपने एकदम सही सोचा और सवाल भी आपका जेन्युइन है कि इसे पहचानेंगे कैसे। आओ इसे समझते हैं। Difference between demonstrative adjective and demonstrative pronoun. Demonstrative adjective modify the noun and is always follow by the noun. देखो, जब भी यह किसी Noun के साथ आता है, मतलब that person, this person, those boys, these girls, तो वह उस खास, उस खास व्यक्ति या चीज़ के बारे में बात कर रहा होता है। Example, this book is mine. यहाँ पर आप देखोगे कि दिस जो कि बुक के साथ अटैच है, मतलब हम किसी खास बुक की बात कर रहे होते हैं और यह हमेशा Noun के साथ चिपक कर आएगा। बट अगर यही हम जब डेमोन्स्ट्रेटिव Pronoun की बात करते हैं तो demonstrative pronoun take the place of noun phrase. यहाँ पर यह Noun के साथ फॉलो नहीं करता है, बल्कि टेक द प्लेस। Example देखो, दिस इज माई बुक। यहाँ पर यह देखो, यहाँ पर देखो कि Noun के साथ अटैच नहीं है, यहाँ पर दिस अकेले है। सो आप इस तरह, इस तरह भी डेमोन्स्ट्रेटिव Adjective और Pronoun को पहचान सकते हैं। Those girls are intelligent and those are intelligent girl. यहाँ पर फर्स्ट सेंटेंस में दोज हमारा डेमोन्स्ट्रेटिव Adjective है क्योंकि इसके साथ गर्ल्स अटैच है, बट सेकेंड सेंटेंस में दोज अकेले है, सो ये हमारा डेमोन्स्ट्रेटिव Pronoun है। Next one is interrogative adjective. Ask questions. Words that are used with nouns to ask questions are called interrogative adjective. जिन डब्ल्यू एच वर्ड से हम क्वेश्चन पूछते हैं ना, वो सब हमारे इंट्रोगेटिव Adjective होते हैं। Example, who, whose, whom, which, what etcetera. अब आपके दिमाग में फिर से आएगा कि ये तो सर हमारे इंट्रोगेटिव Pronoun भी होते हैं। यस, ये हमारे इंट्रोगेटिव Pronoun भी होते हैं, बट जैसा कि हमने डेमोन्स्ट्रेटिव Adjective और Pronoun में देखा उसी तरह सेम Concept यहाँ पर भी लगेगा। Interrogative adjective ask a question and describe a noun. Example, which book is your. इस एग्जाम्पल में विच हमारा इंट्रोगेटिव Adjective होगा, ना कि इंट्रोगेटिव Pronoun, क्योंकि विच के जस्ट बाद में Noun आया है। But interrogative pronouns ask questions but stand alone. Example, which is your book. यहाँ पर आप देखोगे कि विच अकेला आया है, इसलिए यह हमारा इंट्रोगेटिव Pronoun होगा। अगर मैं एक लाइन में दोनों के डिफरेंस को बताऊं तो इंट्रोगेटिव Adjective में उसके जस्ट बाद Noun होगा, बट इंट्रोगेटिव Pronoun में वह अकेला रहेगा। दोस्तों, अगर आपको लग रहा हो मैं तेज बोल रहा हूँ तो वीडियो में पीछे जाओ और दोबारा देखो, समझ में जरूर आएगा। नेक्स्ट हमारा distributive adjective. A word used to refer to each and every person or thing is called distributive adjective. ऐसा वर्ड जो प्रत्येक और सभी व्यक्ति या चीज़ों को संबोधित करता हो उन्हें ही डिस्ट्रीब्यूटिव Adjective कहते हैं। Example, each, every, anyone, either, neither etcetera. ये भी ऐसा Adjective है जो Pronoun की तरह भी यूज होता है। सो आओ इसके डिफरेंस को भी समझते हैं। Difference between distributive adjective and distributive pronoun. Distributive adjective modifies a noun और pronoun. They is always attach with noun, मतलब इसके साथ Noun रहता ही है। Example, each man was given a pen. यहाँ पर ईच हमारा डिस्ट्रीब्यूटिव Adjective है क्योंकि इसके साथ मैन अटैच है जो कि Noun है। But distributive pronoun used as a subject और object, there is never, there is never attach noun, मतलब इसके साथ कभी भी Noun अटैच नहीं रहता है। यह तो सब्जेक्ट की तरह यूज होगा या फिर ऑब्जेक्ट की तरह। Example, each of boys will get a prize. यहाँ पर ईच हमारा Pronoun है क्योंकि यहाँ पर ईच के जस्ट बाद में Noun नहीं आया है। अगर सिंपली कहा जाए तो जब भी ऐसे वर्ड्स जो Adjective हो और Pronoun भी हो तो हम ध्यान देना है कि Adjective के साथ Noun अटैच होता है बट Pronoun के साथ Noun अटैच नहीं होता है। नेक्स्ट हमारा पोसेसिव Adjective. ये है, ये जो पोसेसिव Adjective है शो करता है ऑनरशिप को। Possessive adjective shows, shows something belong to somebody. Possessive adjective shows something belong to somebody. Possessive adjective में किसी चीज़ के ऑनरशिप को दिखाता है, मतलब वह चीज़ किसी से बिलोंग करता है। Example, my, our, your, its, his, her, their etcetera.
ये सब भी ऐसे Adjective हैं जिन्हें हम, हमने Pronoun में भी पढ़ रखा है as a possessive pronoun. So आप ज़्यादा कंफ्यूज मत हो, क्योंकि जो Concept हमने अभी अदर Adjective और Pronoun का समझा था वही सेम Concept यहाँ पर भी लगेगा। Difference between possessive adjective and possessive pronoun. Possessive adjective is used to show ownership and come before a noun in the sentence. जब भी एज ए Adjective हम यूज करते हैं तो यह Noun से पहले आता है। Example, my book is on the table. यहाँ पर माई वर्ड Noun से पहले, मतलब बुक से पहले आया है, इसलिए यह हमारा पोसेसिव Adjective है। But possessive pronoun does show ownership but it does not come before a noun. जब हम इसे एज ए Pronoun यूज करते हैं तो यह Noun से पहले नहीं आता है। Example, this book is yours. यहाँ पर योर्स से पहले कोई Pronoun नहीं आ रहा है, इसीलिए यह हमारा पोसेसिव Pronoun होगा। Next one is proper adjective. इसके बारे में डिस्कस करने से पहले आपको बता दूं, जैसा कि हमने ऑलरेडी Noun में प्रॉपर Noun के बारे में पढ़ रखा है। प्रॉपर Noun हमारा होता क्या है? प्रॉपर Noun हमारा वह होते हैं जो किसी पर्टिकुलर व्यक्ति के नाम को या किसी जगह के नाम को रिप्रेजेंट करता है, वह हमारा प्रॉपर Noun होता है। तो प्रॉपर Noun से बनने वाले Adjective ही प्रॉपर Adjective होते हैं। Proper adjective originate from proper noun. आप इसे समझने के लिए पहले प्रॉपर Noun को देखते हैं। इंडिया, इंडिया हमारा प्रॉपर Noun है। अमेरिका, अमेरिका हमारा प्रॉपर Noun है। नेपाल, यह भी हमारा प्रॉपर Noun है। अब जो हम इनकी हेल्प से जो बनाएंगे वही हमारा प्रॉपर Adjective होगा। जैसे इंडिया, इंडिया से इंडियन, अमेरिका, अमेरिका से अमेरिकन, नेपाल से नेपालीज। आओ इसे Examples से बेटर समझते हैं। I am Indian, तो यहाँ पर इंडियन हमारा प्रॉपर Adjective होगा। Chinese foods are very spicy, यहाँ पर चाइनीज हमारा प्रॉपर Adjective होगा। सो स्टूडेंट्स, ये है हमारा चैप्टर Adjective, जहाँ हमने सीखा definition, use of adjective and type of adjective, जो किसी भी तरह के एग्जाम के पर्पस के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो डे 6 में हमने Adjective क्लियर कर लिया है। नेक्स्ट डे 7 में हम क्लियर करेंगे एडवर्ब को। सो, अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब और अपने दोस्तों के पास शेयर भी करना। हम आपसे मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो एडवर्ब में। Thanks for watching ask English.